ये akashvani है। अब आप लवलीन निगम से समाचार सुनिए। प्रधानमंत्री नरेन्‍द्र मोदी ने आज नई दिल्ली में आबूधाबी के क्राउन प्रिंस शेख खालिद बिन मोहम्मद बिन जायद अल नाह्यान से बातचीत की। दोनों नेताओं ने बहुआयामी भारत संयुक्त अरब अमीरात यूएई संबंधों के बीच नए उभरते क्षेत्रों में व्यापक रणनीतिक साझेदारी को मजबूत बनाने के अवसरों पर चर्चा की। वार्ता के बाद पांच समझौतों पर हस्ताक्षर किए गए। इनमें एमिरेट्स न्यूक्लियर एनर्जी कंपनी और Nuclear Power Corporation of India Limited के बीच बराक परमाणु ऊर्जा संयंत्र संचालन और रखरखाव के क्षेत्र में एक समझौता ज्ञापन एमओयू शामिल है। Abu Dhabi National Oil Company और इंडियन ऑयल कॉरपोरेशन लिमिटेड के बीच दीर्घकालिक एलएनजी आपूर्ति के लिए एक समझौते पर भी हस्ताक्षर किए गए। भारत और यूएई के बीच ऐतिहासिक रूप से घनिष्ठ मैत्रीपूर्ण संबंध हैं। हाल के वर्षों में दोनों देशों के बीच रणनीतिक साझेदारी, व्यापार, निवेश, संपर्क, ऊर्जा और प्रौद्योगिकी, शिक्षा और संस्कृति के क्षेत्रों में साझेदारी और मजबूत हुई है। रक्षा मंत्रालय ने छब्बीस हजार करोड़ रुपए से अधिक की लागत से सुखोई 30 एमकेआई विमानों के लिए 240 एएल इकतीस एफपी एरो इंजन के लिए हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड के साथ अनुबंध पर हस्ताक्षर किए हैं। रक्षा मंत्रालय के अनुसार इस एरो इंजनों के निर्माण एचएएल के कोरापुट डिवीजन द्वारा किया जाएगा और रक्षा तैयारियों के लिए सुखोई 30 एमकेआई बेड़े की परिचालन क्षमता को बढ़ाया जाएगा। एचएएल सालाना 30 एरो इंजनों की आपूर्ति करेगा। सभी 240 इंजनों की आपूर्ति अगले आठ वर्ष में पूरी होने की उम्मीद है। इससे सरकार की आत्मनिर्भर भारत पहल को बढ़ावा मिलेगा। एचएएल देश को रक्षा विनिर्माण पारिस्थितिकी तंत्र को मजबूत करेगा, जिसमें एमएसएमई के साथ साथ सार्वजनिक और निजी दोनों उद्योग भी शामिल होंगे। वस्तु और सेवा कर परिषद की चौवनवीं बैठक नई दिल्ली में हो रही है। केंद्रीय वित्त मंत्री NirmalaSitharaman इस बैठक की अध्यक्षता कर रही हैं। बैठक में वित्त राज्य मंत्री पंकज चौधरी और राज्यों के वित्त मंत्री उपस्थित हैं। जीएसटी परिषद की पिछली बैठक इस वर्ष जून महीने में हुई थी। उस बैठक में परिषद ने सभी इस्पात, लोहे और एल्यूमीनियम के दूध कैन पर 12 प्रतिशत जीएसटी की एक समान दर की अनुशंसा की थी। सर्वोच्च न्यायालय ने केंद्रीय अन्वेषण ब्यूरो सीबीआई को कोलकाता के आरजीकर मेडिकल कॉलेज और अस्पताल में स्नातकोत्तर प्रशिक्षु डॉक्टर से दुष्कर्म और हत्या के मामले की जांच पर 17 सितंबर को एक ताजा रिपोर्ट देने का निर्देश दिया है। मुख्य न्यायाधीश धनंजय चंद्रचूड़ की नेतृत्व वाली खंडपीठ ने सीबीआई के लिए पैरवी करने वाले सॉलिसिटर जनरल तुषार मेहता द्वारा एक सीलबंद कवर में दाखिल रिपोर्ट पर ध्यान दिया। मुख्य न्यायाधीश धनंजय चंद्रचूड़ और न्यायाधीश जेबी पारदीवाला और मनोज मिश्र की खंडपीठ ने सीबीआई को एक सप्ताह के भीतर एक ताजा रिपोर्ट दाखिल करने को कहा है।
खंडपीठ ने 17 सितंबर को इस मामले पर आगे के विचार के लिए सुनवाई को स्थगित कर दिया। जम्मू कश्मीर में राजौरी जिले में आज नियंत्रण रेखा के पास सेना ने घुसपैठ की एक कोशिश को नाकाम करते हुए दो आतंकवादियों को मार गिराया। राजौरी जिले के नौशेरा के लाम सेक्टर में कल देर रात गोलीबारी शुरू हुई। गोलीबारी में कई आतंकवादी घायल हुए। क्षेत्र में तलाशी अभियान जारी है। केंद्र ने देश के राज्यों और केंद्र शासित प्रदेशों को मंकी पॉक्स के सभी संदिग्ध मामलों की जांच और परीक्षण करने को कहा है। केंद्रीय स्वास्थ्य सचिव अपूर्व चंद्र ने मंकी पॉक्स से संबंधित विश्व स्वास्थ्य संगठन की अंतर्राष्ट्रीय जन स्वास्थ्य आपात की घोषणा की। मंत्रालय ने अपने परामर्श में मंकी पॉक्स को लेकर जागरूकता बढ़ाने तथा लोगों में फैले डर को रोकने के लिए निवारक उपाय अपनाने पर बल दिया। स्वास्थ्य कर्मियों, विशेषकर चर्म यौन संचारित बीमारियों के क्लिनिकल तथा राष्ट्रीय एड्स नियंत्रण संगठन के क्लिनिक को स्वास्थ्य प्रोटोकॉल का पालन करने को कहा गया है। अमरीकी ओपन टेनिस में यानिक सिनर ने टेलर फ्रिट्ज को छह तीन, छह चार, सात पांच से हराकर दूसरा ग्रैंडस्लैम खिताब जीत लिया है। इससे पहले उन्होंने इस वर्ष का ऑस्ट्रेलियाई ओपन जीता था। वे अमरीकी ओपन खिताब जीतने वाले इटली के पहले खिलाड़ी हैं। इसके साथ ही ये समाचार बुलेटिन समाप्त हुआ।